आज के सेशन में आपको जो बताना है वो ये है कि Facebook पोस्ट होती कितनी टाइप की है, ठीक है, और कंटेंट कैलेंडर होता क्या है और बनाते किस तरह। बेसिकली देखा जाए तो जब आप एक ब्रांड पे जाते हो तो डिफरेंट टाइप की पोस्टिंग हो सकती है। सबसे पहले सबसे पहले आप ब्रांड अवेयरनेस की पोस्ट होती है। ब्रांड अवेयरनेस में आप क्या करते हो कि आप अपने ब्रांड को प्रेज़ करते हो। मतलब मेरा एक ब्रांड है, लेट्स सपोज मैं गूगल मेरा ब्रांड है, ठीक है, तो मैं क्या करूँगा, मैं गूगल की जब सोशल मीडिया मार्केटिंग करना स्टार्ट करूँगा, सबसे पहले मैं बताऊँगा कि जी ये आपको इफ़ेक्टिव वे से बेस्ट क्वालिटी रिजल्ट देता है जब आप सर्च करते हो किसी के बारे में। आप जब भी रिसर्च करेंगे, आप कोई भी चीज़ सर्च करते हैं गूगल पे तो आपको बड़े इफ़ेक्टिव रिजल्ट मिलते हैं, ठीक है। आपको बेस्ट लोगों से कनेक्ट करवाता है बाय एंड सेल के लिए भी, ठीक है, हर चीज़ का सोल्यूशन है उसके पास। सेकेंडली अगर मैं आ जाता हूँ, लेट्स सपोज मैं आ, कोई क्लॉथिंग के ब्रांड पे आ जाता हूँ, तो मैं कहूँगा जी कि इसके जो ये ब्रांड है इसकी बड़ी इजी रिटर्न पॉलिसी है, आ, ये ब्रांड के जो कपड़ों की क्वालिटी है वो दूसरे लोगों से डिफरेंट है, ठीक है, हमारे जो स्टाइल्स हैं, ठीक है, वो बड़े ट्रेंडिंग होते हैं और दूसरे लोगों से हम डिफरेंट कर रहे हैं। बेसिकली मैं अपने ब्रांड को प्रेज़ कर रहा हूँ। पहली पोस्ट की टाइप क्या हो गई, ब्रांड अवेयरनेस, ठीक है। सेकंड पोस्ट, सेकंड पोस्ट होती है इंगेजमेंट की पोस्ट। इंगेजमेंट में आप क्या करते हो कि आपने कोई भी इस पर लगा दिया, कोई भी टॉपिक ऐसा पोस्ट किया अपने सोशल मीडिया पे जो आपसे ब्रांड से रिलेटेड नहीं है, लेकिन ऑडियंस इंगेज हो सकती है। मतलब who is the best Imran Khan और नवाज शरीफ, ठीक है, ये एक लगाओ तो लोग आ, मतलब दो पार्टीज़ हैं तो वो अपना ए सेलेक्ट करेंगे या बी सेलेक्ट करेंगे। आपने एक रूम की पिक्चर लगा दी, रफ़ है और एक बड़ा क्लीन है, तो हम आप पूछते हो कि हु आर यू, कि आप ज़्यादा वो क्लीन वाले हो या फिर रफ़ कंडीशन में रहने वाले हो, ठीक है। या फिर आप कह देते हैं अगर लेडीज़ ब्रांड चला रहे हैं तो आप नेल्स नेल्स की पिक्चर लगा सकते हो कि लॉन्ग नेल्स और शॉर्ट नेल्स के हु आर यू, ठीक है। देन फिर आ, आ, अगर आपका कोई ब्यूटी ब्रांड चला रहे हैं, ठीक है, कोई कॉस्मेटिक्स का ब्रांड चल रहा है, ठीक है, तो आई मेकअप आप दो आईज़ लगा सकते हैं कि विच इज़ द बेस्ट. तो ये बेसिकली इंगेजमेंट की पोस्टें आ गई, ठीक है। पहली पोस्ट आपकी ब्रांड अवेयरनेस की है, जो आपके ब्रांड के बारे में, आप अपने ब्रांड के बारे में लोगों को प्रेज करते हो। सेकंड जो पोस्ट है वो इंगेजमेंट की है, उसमें आप क्या करेंगे, आप लोगों को इंगेज करेंगे अपने ब्रांड के साथ थर्ड टॉपिक से, ठीक है। उससे आपका ऑर्गेनिक रीच भी बढ़ जाते हैं और लोग आ, आपके सामने आप स्क्रॉल कर रहे हैं अपने न्यूज़ फीड पे, आप कुछ पोस्टों पे रुकते हो। अब एक ब्रांड है वो डेली ही ब्रांड अवेयरनेस की पोस्ट डेली ही अपने आप को अच्छा कहा जा रहा है और कह रहा है कि जी मैं बड़ी चीज़ हूँ, तो वो कस्टमर अनॉय हो जाता है, वो कहता है जी नहीं ये नहीं है। और एक ब्रांड है जो अपने बारे में बात ही नहीं कर रहा, डेली इंगेजमेंट की पोस्टें लगा रहा है तो कस्टमर उससे भी कहता है कि यार ये खुद है क्या, ठीक है, रोज़ाना इसका नया टॉपिक आ जाता है, ये खुद है क्या, ठीक है। तो आपने ये चीज़ें बैलेंस रखनी है। तीसरी पोस्ट है इवेंट्स की। जुमा मुबारक की पोस्ट आ जाती है जो हर वीक आपको लगाना पड़ती है इवेंट्स में। ईद मुबारक की पोस्ट, ठीक है, आपने मतलब आपके जो भी इवेंट्स आ रहे हैं, तेईस मार्च की, फोर्टीन अगस्त की, ठीक है, आपने डिफरेंट जो है इवेंट्स की पोस्टें आप अपने कंटेंट कैलेंडर में शामिल करते हो। फोर्थ वन, पहली होगी ब्रांड अवेयरनेस की, दूसरी हो गई इंगेजमेंट की, और थर्ड वन इवेंट्स की पोस्ट है जो, ठीक है। अब फोर्थ वन सबसे इम्पोर्टेंट पोस्ट है जिससे आपकी प्रोडक्ट सेल होनी है, लीड जनरेशन की पोस्ट। इन सारे सर्कल से गुजरने के बाद आप वीक में दो या वीक में हार्डली मैक्सिमम दो आ, दो से ज़्यादा ना लेके जाएं, ठीक है। अगर आपके ट्रैफिक ज़रा ज़्यादा है तो आप दो से ऊपर लेके जा सकते हैं, लेकिन अगर आपकी ट्रैफिक कम है आपके पेज पे तो आप वीक में मैक्सिमम दो पोस्टें लीड जनरेशन की, जिसमें आप अपने प्रोडक्ट को ऑफ़र करते हो कि यार ये बाय करो, ठीक है, और आपको बड़ा फ़ायदा होगा, ठीक है, और इस पे इसकी प्राइस ये है, प्राइस कंपैरिजन देते हो ये वो। अच्छा, और मेन चीज़ ये है कि उस पर आप प्रमोशनल चलाते हो, उसमें डिफरेंट कंपेन्स चलाते हो उसे बेचने के लिए, ठीक है, उस पर डिस्काउंटेड प्राइस और प्राइस कंपैरिजन और डिफरेंट तरीके से जो भी स्ट्रेटजी होती है Digital marketing की वो आप बनाते हो। फिफ्थ वन जो पोस्ट है वो आपके टेस्टिमोनियल्स होते हैं। आप अपने क्लाइंट्स को कहते हो कि यार मुझे आपने प्रोडक्ट ख़रीदी है और मुझे सेंड करो, उसके रिव्यू बताओ कि वो कैसी प्रोडक्ट है, क्या उसमें चल रहा है, ठीक है, मतलब आपको अच्छी लगी है, बुरी लगी है, और आप हंड्रेड परसेंट जो ट्रू क्लाइंट के जो रिव्यूज़ होते हैं वो अपने पेज पे शेयर करते हैं। अपने पेज पे तो रिव्यू करवा रहे हैं आप साइड बाय साइड, कुछ लोग आपको बैड रिव्यू भी करते हैं, अच्छे रिव्यू लोग कम करते हैं, बैड रिव्यू ज़्यादा करते हैं, क्योंकि जब किसी को गुस्सा आता है तो वो रिव्यू उसी टाइम करता है, जिसको कोई प्रोडक्ट अच्छी लगती है तो वो रिव्यू करते वक्त इग्नोर कर देता है, लेकिन जो बुरे वाला होता है वो इग्नोर नहीं करता है। तो इसलिए जब भी आप प्रोडक्ट सेल करेंगे आप अपने रिव्यू के लिए लाजमी कहेंगे अपने क्लाइंट्स को, ठीक है। अब पांच किस्म की पोस्टें होंगी, brand awareness, engagement, lead generation और इवेंट्स और टेस्टिमोनियल्स, सिक्स टाइप की हो गई। अब ये पोस्टें आप अगर लाइन अप करें तो ये हर पोस्ट अगर वीक में एक बार भी की जाए तो ये पूरा वीक कवर कर देती है। अब आपकी प्रोडक्ट है, सिक्स पोस्टें आपके माइंड में हैं, ठीक है, उन सिक्स पोस्टों को आपने कंटेंट कैलेंडर पर किस तरह ड्रा करना है मैं आपको गूगल शीट पे समझाता हूँ।